दोस्तों आप सब कैसे हैं इस वीडियो में हम लोग देख रहा हैं 50 important question for उत्तरप्रदेश APO exam फर्स्ट कॉस्चन है choose the correct statement यानि सही कथन चुनिए सो फर्स्ट है केरल हाईकोट देश की पहली पेपरलेस अदालत बना है केरल जो हाईकोट है देश की पहली पेपरलेस अदालत बनी है दूसरा है उत्तरप्रदेश देश का पहला पेपरलेस बजट पेस करने बाला राजबना है और तीसरा है सौम्या सौमिनाथन डबलू एचो की मुख्य वेग्यानक है दूसरा है उत्तरप्रदेश देश का पहला पेपरलेस बजट करने बाला राजबना सौम्या सौमिनाथन डबलू एचो की मुख्य वेग्यानक है डबलू एचो निउज में था अदर स्टेट एकजाम में जूरीशल एकजाम में जी के जहां जहां पूछा जा रहा था डबलू एचो में बहां से कॉश्चन मैक्सिमम एकजाम में पूछे गया है क्योंकि डबलू एचो निउज में रहा कोविट टाइमस में डबलू एचो है डबलू टीओ है और आपका यूरो पे निउनन है और नाटो लिए था यूक्रेयन रूस का जो युद्ध चला है तो इससे कॉश्चन आ सकते हैं कि यूक्रेयन से जो सहर पूछ जा सकते हैं चार-पांस सहर दे देंगे इस सहर किस दिस सम्मान देत है रूस से या यूक्रेयन से और रूस से भी कुश कॉश्चन आपके बन सकते हैं सुमन बैरी बने तीसरा है गुलाब तूफान का नाम करण पाकिस्तान न किया एबं सहावाज सरीप पाकिस्तान के नयप्रदान मंत्री बने और बे पाकिस्तान की पाकिस्तान मुसलिम लीग पार्टी से सम्मन रहे थे और चोथा स्टेटमेंट है पहला लता दीनानाथ मंगेशकर परुसकार नरेंद मोदी को दिया गया तो चारों का थन दोस्तों ये भी सही है क्योंकि भारत जो सेन खर्च की मामले में तीसरा स्थान है भारत का और नीटियायो के उपार्थ देख समन बेरी बने नीटियायो कोई सीओ कोई है नीटियायो के चेयर्मन कोई होते इस टाइब से क्वाश्चन आते हैं और नीटियायो कोई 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 सी रेपोट जारी करता है या आपके UPAPO में एक जाम में आ सकते हैं तो गुलाब तूफ़न का नाम करण करण किस ने किया, या यास तूफ़न का नाम करण किस ने किया, या तुकाते तूफ़न का नाम करण किस ने किया, इस टाइब से आ जाते हैं, और नए कहीं के भी हेड बनते हैं, या कहीं के प्रधान मंत्री बनते हैं, जैसे पाकिस्तान क बने, आपके नेपाल के बनते हैं या स्रीलंका के अगर बन जाते हैं तो जो जो नए बनते हैं, वो आपको UPAPO में पढ़ना है और पार्टी से, जैसे जो बैडन के इस पार्टी से सम्बन रहे हैं, इस टाइप से आपको ये भी पढ़ना है तो next है choose the wrong statement इसमें बताना है wrong statement कौन सा है तो वो दोनों question में आलब दावाब right answer था तो इसमें बताना है choose the wrong statement तो पहला है भारती दूतावास दौरा मेडा गासकर में महतवा गांदी green तरबच का उदोगाटन किया गया दोस्तों महतवा गांदी से APO में question पूशे आने की संभाबना है महतवा गांदी news में है आपकी डांडी March जो डांडी यात्रा थी वे उन्यूज में है आजादी का आमरेतमन होस्ताव ये सब important topic है महतवा गांदी की किताब वो कौन सी थी कौन-कौन से मतला अंदुला ने सत्ते गरह मुन न भाग लिया तो ये सब question आप महतवा गांदी से related जित्ते वी इस थी question होते हैं वो आप पढ़ लीजिए तो भारती दूतावास द्वारा मेडा कासकर में महतवा गांदी गिरिन तरवच कादुकाटन की आ गया right है दूसरा है अमेरिका हत्यारों का सबसे बड़ा निर्यातक देश है बलको सही है अमेरिका है जो हत्यारों का सबसे बड़ा exporting country है तीसरा है और इसमें क्या बताना तीसरा है बेतनाम में तक्षणपूर्व ACI खेल आयोज़े थोंगे 2022 में यानि साउथ जो एसिया साउथ इस्ट जो गेम होंगे वो आपके बेतनाम में आयोज़े थोंगे ये बलको सही है बेतनाम एक देश है इसकी राज़धानी हनोई है चोथा यूकरेन की राष्टपती ब्लादीमिर जेलेनस की को चेक रेप पबलिक ने अपने सीर्स राज बेतनाम में दक्षनपूर वेस ये खेलायो जेत होंगे 2022 में नया जो जो खेल होंगे वो क्वेस्टन बनेंगे चाहे आपके जो आपका फीपा वेस्वक अप हो आपका जो कामन वैल्थ गेम होंगे या नई जैसे आई पील में दो रही टीम जोड़ेंगे तो नया जो जो होता है खेल स्पोर्स से रेलेटर वो आपको पढ़ना है या चाहे आपको सीथ कालिन उलम्पिक हों 2022 के आपके उलम्पिक से भी और क्वेस्टन आ सकते हैं और 2022 से लेटर जित्ते भी जो टेनिस के उपन होते हैं आपके आश्टिलियन उपन है आपका फ्रेंच उपन है आपके एक विमल डन होता है और आपका एक यूएस उपन होता है तो ये चार अनचार से कौश्चन आपकी आते हैं तो इसमें कोई भी incorrect नहीं है All of these is correct Now next है योगी आधेतनात कहाँ से विदायक है तो योगी आधेतनात दूसरी बार उत्तरप्रदीष के मुख्वमेंतरी बनी तो question आ सकता है कि योगी आधेतनात कहाँ से विदायक है नेचस्ट है Choose the Correct Statement, इसमें correct statement बताना है तो फिर्स्ट है, पंदरवें बित्ताई होगे अद्यक्श near nkc jsme बतायो है ये कोशन आ सकता है, उलम्पक से कोशन आ सकते हैं जो International Olympic Committee है उसका Headquarter कहा पर है, आप Comment Box बतायो है इसके लावा अंतराष्टी उलम्पिक समीती के अध्यक्ष थोमस बाख हैं और जर्मनी दिसके हैं और नेक्स्ट है विस्व वेंग के अध्यक्ष डेविड मला पास हैं तो आलोग दा स्टेटमेंट इस करेक्ट पंदरवे विस्तायों के अध्यक्ष एनके सीन हैं और वारती उलम्पिक संग के अध्यक्ष नरेंद बत्रा हैं अंतराष्टी उलम्पिक समीती के अध्यक्ष थोमस बाख हैं और विस्व वेंग के अध्यक्ष डेविड मला पास हैं जो न्यूज में हैं जैसे विस्व वेंग है आपका नाटो है नाटो के सेक्रेटर जैनल कौन है इसक प्रथमिस्तान गेहूं अभी न्यूज में है यूकरेन रूसमेंटर चला है और इसका रण गेहूं अभी काफी 20 लेवल पर न्यूज़ बना है तो कुशन आ सकता है कि भारत देश में कौन से राज सबसे राज पत्पादम करता है तो यूपी करता है और आपसे यह भी आ सकत एक मिनाट जो चीन है इसका फर्स्ट चीन का है पहला स्थान है आपकी गेहूं में आपकी चावल में आलू में कोईला में कपास में और चाय में इन सबके उत्पादन में आपका चीन का प्रथम स्थान है तो इसका राइट आंसर कह रहेगा चीन इसका राइट आंसर जहांसी रिलेवेस्टेशन का नाम बीरंगना लक्षिमबाई रिलेवेस्टेशन है, दूसरा है मैनपुरी सेने की स्कूल का नाम जनरल वेपन रावत सेने के स्कूल है, जो भारत के पहले Chief of Defense Staff थे, तीसरा है मिड़े मेल योजना का नाम PM पोस्टर स्कीम है, चोथा है मातर भ इस्टेशन हभी गंज आपका रेलेबेस टेशन और जो भी नए नाम चेंज होते हैं उनसे आपके वोस्षन आ सकते हैं वो आपको पढ़ता है मेंने पूरी सेने के स्कूल का नाम जनरल वेपन रावस सेने के स्कूल हुआ है और मिड़े में योजना काफी जो निूज में थी PM पोशन इसका नाम है और आपका मातरभूमी योजना और एक जला एक उत्पाद योजना उत्तर प्रदी सरकार संबंदे थे यूपी गवर्मेंट से रिलेटेड जो इस स्कीम है वो आप पढ़ना है जैसे आप भी होता है यूजना है तो वो किस से रिलेटेड है आप से कॉशन ही आ सकता है अप ये इकजाम में तो आ लोग दागदा इश ट्रीटमेंट इस करेक्ट नेक्स्ट है चूजदा करेक्ट तुम्हें भी करेक्ट बताना है तो एक मिनिट इसमें बताना है चूजदा करेक्ट सुफस्ट है बैस्वेक जलवायू जोखिम सूचकांग जोगी जर्मन बाच एंजियो द्वराद जारी करता है मैं भारत का सातवा स्थान है तो बैस्वेक जलवायू सूचकांग है इसमें भारत का सातवा स्थान है दूसरा है बैस्वेक प्रेश सुतंदरता सूचकांग दो भारत की 131 रेंक है दोस्तों चार और पांचों इंपोटेंट है इन जी कोश्चन आती है बैस्वेक जलवाई योखिम सूचकांग किसमें भारत की सेविंथ रेंक है तो एक कोश्चन पूछा जाता है देखिए वह वह रिपोर्ट आपको पढ़ना है जिन में भारत की रेंक 10 तक और आपकी पीछे से सबसे ज्यादा है जैसे 120 से लेकर 150 तक जिन्यन मतलब सूचकांग के रेंकेंग में रेंक है उन से जानतर कोश्चन आने की संभावना रहती है पढ़ना तो आपको पूरे हैं लेकिन इन से जानतर कोश्चन आते हैं तो बैस्वेक जलवाई योगि सूचकांग में 10th rank है इससे भी question आ सकता है और मानवेकास सूचकांग में 131 भी rank है इससे भी question आ सकता है पुन जारी करता है UNDP यानि United Nation Development Program दोस्तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब निकिया है सब्सक्राइब कर लें और बैल आगर भी प्रेस करते हैं नेक्स्ट औजवला योजना 2.0 की शुरूगात का हुई तो औजवला योजना से question आता है पिछली बार देख लिया था तो अम नहीं बताएंगे कि औजवला योजना जो 2.0 कहां से सुरू हुई question आते हैं आपके जो प्रतान मंत्री के सान जो सम्माने दी बिलती है बो योजना कहां से launch होई आत्म नर्वार वाली जो स्वास्ते योजना है बो कहां से launch होई तो इस टाइप से जो नई योजना launch होती है उससे question बनते हैं और आपसे पुराने भी बन जाते है यूपी से जो जो गबर्रमेंट स्कीम लॉंच हुई यासे ओजवला जो 1.0 कहां से लॉंच हुई तो यह सब आप से कोश्चन बन जाते हैं या बलिया से पूंच लेंगे बलिया से कौन सी यूजवना लॉंच हुई है यह महावा से कॉंसी योजना लॉंच हूए गौरक पर से कॉंसी योजना लॉंच हूए आपकी बनारा से कॉंसी योजना लॉंच हूए तो यह आपको पढ़ना है UPAPO के लिए लॉंच हूए नेक्स्ट है और आप से इस टाइप से कॉश्चन आ सकते हैं के अमरत योजना टू पॉंच योजना कब लॉंच हूए या सोच्ऌ भारत में संसायरी टू कॉंच हूए और कब लॉंच हूए और किस मंत्रा अला ऐसे रिलेटेड़ है इस टाइप से भी कोईंटो एक अक्टूबर 2020 से यह युजिना लॉंच वी नेक्स्ट है काफी इंपर्टेंट कॉस्चन 2020 में कितने खिलाडियों को मेजर ध्यान चंद खेलत्न परुसकार और अर्जुन परुसकार से सम्मानत किया गया जेखिए जित्ते भी जो खिलाडी हैं जिने खेलत्न पर पड़ दिए तो मेजर ध्यान चंद खेलत्न परुसकार इसका नाम पहले था राजीव गांदी खेलत्न परुसकार तो इसका नाम चेंज हुआ है और परुसकार कब दिया गया था एक क्वेस्ट आपको आ सकता है एक आप पूछा जा सकता है बताए कमेंट बोक्स में किसी बारा खलाणियों को दिया गया और अरजन परुसकार चोंतीस खलाणियों को दिया गया मिजर ध्यान चंद खेल परुसकार में 25 लाग दिये जाते हैं अरजन परुसकार में आपको 15 लाग दिये जाते हैं इसके लाबा नेक्स्ट कोश्चन है इंपोटेंट बुक्स से रिल मेडल जीता है और संभीदान और भाला फैंक देवस भी मनाया जाता है कम मनाया जाता है कमेंट बॉक्स में बताईए संभीदान संस्कृति और राष्ट किसकी बुखे कल राज मिस्र की है एकॉनमिस्ट गांदी किसकी बुखे जैतीर्त राव जैतीर थराब की बुख है economist गांधी नेक्स्ट है choose the correct इसमें भी आपको बताना है कौन सा statement right है तो पहला है यानि इसका मतलब है JCPOA एक deal है जो इरान से related है चाबहार पोर्ट भी इरान में है इबराम राइस यहां के रश्टपती है और रियाल यहां की currency है और यहां की sunset को मजलिस कहते है तो क्या है statement right है यह बिलको right है इरान है इसकी जो राजधानी तहरान है इबराम राइस यहां के जो राश्टपती है JCPOA एक deal है इसका फ्लफॉम मैं आप गोताता हूँ Joint comprehensive plan of action है इसका फ्लफॉम है और आपने सुना होगा इरान अमेलिका और यह नूपलर डील है जो इरान नूपलर डील कहीं कहीं है इसे JCPOA deal से question आता है कि इसे कौन से deal कहा जाता है इसे इरान नूपलर डील कहा जाता है पिछले साल यह चर्चा में थी तो question आ सकता है अफगानस्तान से इन में से क्या कह सम्मंदित है आपको बताना है हेलमंट ड्रबार है जैसे इस सबसे बड़ी नदी है अफगानस्तान से related हेरात प्रोविंस है और सलमा डैम है और लेंड लोग कंट्री यानि जो अफगानस्तान है बुबद राच है चारों और समद्र से नहीं जड़ा होगा है जबकि जो आपका अफगानस्ताने सार्क का सदस देश है सार्क में आपका अफगानस्तान है बेंस्तेक में नहीं इसके लाबा ऑपरेशन देवी सकती जो इंडिया का है वो अफगानस्तान से related है तो ये सभी के थन बिल्कों सही है अफगानस्तान में हेलमंड रिवर है हैराथ प्रोवेंस एक प्रोवेंस है अफगानस्तान में है और आपका सलमा डेम भी अफगानस्तान में भारत ने इसमें काफी इन्वेस्टमेंट किया है अफगानस्तान एक land locked country है और यह बेमस्टिक का सदस्कतेश नहीं है बेमस्टिक में भारत भी है और operation दे भी सकती भारत का है जो वो अफगानस्तान से भारतियों को वापस नकालने के लिए था तो यह दूसरा statement बिलको सही था तीसरा statement है बिली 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 स्टॉर्म एंड डाउन्स बिली बिली स्टॉर्म यानि जो बिली बिली जिससे साइकलोन कहते हैं जनली बिली बिली साइकलोन और डाउन्स ग्रेसलेंड इस रिलेटेट टू आस्टिलिया बिली जो साइकलोन है औ प्रधनमंत्री वारत य से चार जाएगा विलजी आंवाले विलीटली के साइकलोन आती है उन्हें विली बिली कहा जाता है इसके लब डाउंस के मैदान आपसे question आ जाएगा चार पांच चे पूछे आते हैं एक step इस पूछे आते हैं आप पूछ लेंगे prairie के मैदान कहाँ पर पाय जाते हैं चार उपसंदे देंगे अस्टेलिया में उत्री अमेरिका, दक्षन अमेरिका या आफरीका में या सबाना कहाँ पर पाय जाते हैं ये grassland होते हैं जो हाँ स्भूमिया इनसे आपके APU में काट question आ सकता है चाहे वो डाउंस के मैदान पूछ ले प्रेरी के मैदान पूछ ले, पंपास के मैदान पूछ ले, चाहर पाँच आप से question आ सकते हैं तो इस सब आपके अस्टेलिया से related है नेक्स्ट है, जवाद साइकलोन named by Saudi Arabia and गुलाब साइकलोन by Pakistan, तो जवाद जो साइकलोन आया था इसका नाम करण कि ये Saudi Arabia ने और गुलाब का किया पाकिस्तान ने तो, all of the statement are correct परसी देख लेते हैं पहला विल्को सही है, एरान से statement है, जो related ये विल्को सही है, आपका अस्तान बाला भी statement बिल्को right है, और आपका ये अस्टेलिया बाला भी right है, और Saudi Arabia और पाकिस्तान बाला भी right है, तो all of the statement are correct नेक्ट है which event take place first history में आपसे इस टाइब के question आएगे कि पहले कौन सा event हुगा का कोरी ट्रेनेक्शन हुगा या चोरी चोरकांड हुगा या लखनाउ सम्झोता हुगा या आपका क्रेफ्स में सम्झोता हुगा तो लखनाउ सम्झोता है इसका write answer है इससोला में हुगा था वाकी सब बार में हुए का कुरी ट्रेनेक्शन इसका नाम चैंज हुगा है तो question आ सकता है चोरी चोरकांड से भी आपके question बन सकते हैं सो साल हुगा है कि इसलिए इससी question आपके आ सकते हैं इसमें foreign direct investment की limit कितनी है तो बड़ा दीगे ही जलिए question आ सकता है और इसमें limit है जो वो है 74% और ADA के जो head कौन है IRDA इसके आपसे chairman पूछिए आ सकते हैं तो वो है देवासी स्पंडा है IRDA के head है इसमें इसमें कौन सा इस्थान है बिश्वब में नेक्स्ट है choose the correct इसमें आपको correct बताना है तो फस्ट है कीब, Kharkiv, Lohanask, Odisha, Donovas, Donatusk और डनाई पर रवार एंड यूगरेनियन प्रेसिडेंट बॉलिदोमेर जलनेस्की गेट्स जोन एफ केनेडी अबाड इसमें correct बताना है राइट कौन से देश से क्या related है इसाब आपके बता रहा है यूगरेन से related है दूसरा है बोलका रेवर लैनन, स्टालेन, रसियन रेवलूशन, स्पूतनेक, S400, AK-203 राइफाल और 11 टाइम जोन एक इस से related हैं आप समझ गए होंगे बोलका रेवर कहां पर है रूस में लैनन, स्टालेन, इसाब रूस से related है रसियन रेवलूशन, 2017 के आपस स्पूतनेक बैक सीन, इस पूर अंड़ भारत ना खरीद लिए हैं और एके दो सुतीन राइफाल्स, 11 टाइम जोन पर है, रूस में, रसिया में और रूस और यूकरेन आपको अच्छी से पढ़ना है नेक्स्ट है, अमेरिका से क्या के related है, क्वार्ड का मेंबर अमेरिका है, अस्टिली है, भारत भी है, जापान भी है 46 विराष्ट पती, तो आपको पताए कोन है, जो बाइडन है, डेमोक्रेटक पारड़ी से, F-35, अमेरिका की का है और कॉंस्टूशन में सारत आड़ी क्याल है, जो बहां के, अमेरिका के 50 स्टेट हैं, अमेरिका में, और ल्यूक, हिूरॉन, और 4 जॉलाई, इंडिपेंडनेस डे, USA तो इस अब कहां का है, USA का बिल्गों राइड है, 4 जॉलाई को, अमेरिका है, 173 देवस मनाता है तो नाई पर रवर है, यह कहां पर है, और जो नाई पर रवर आपको पता है कि यूकरेन में है, और जोन एफ केनेडी अवार्ड मिला है, यूकरेन की रष्ट पती बोलोदोमर जेलनेस की को, इन्हें जोन एफ केनेडी अवार्ड मिला, तो कॉस्चन आ सकता है इसका राइट आणसर यूकरेन है इसमें रूस है इसमें अमेरिका है और इसमें निवाल है दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन भी प्रिस करतीगी नेक्स्ट कोस्टन है कोन नागरेख खवाई छेतर में ड्रोन उड़ाने के अनुवति देने बाला दुनिया का पहला देश बना चार ओप्सण है U.A.E. इसरायल, कतर, जापान तो उसका राइट आणसर है इसरायल, इसरायल पहला देश बना है जिसने drone उडानी के अनुमती दी है नागर कवाई छेत्र में नेक्स्ट है, भारत किस देश में पहला IID की स्थाफ ना करेगा तो UAE में भारत पहला IID की स्थाफ ना करेगा जो golden virgin byяг है वो UAE जारी करता है नेक्स्ट है और hope mission एक hope mission launch हुआ था आपका UAE से सम्भंदेत है, HOPE में सन, HOPE, HOPE में सन, और मंगल में सन से सम्भंदेत है, नेक्स्त है, चोविस अपरेल को कौन सा दवास मनाए गया, काफी important question है, 4 option है, राष्टी पंचाहिती रजज दवास, सोशाे techniques, पराक्रम दवास या राष्टी रेमत दाता दवास तो 24 अपरेल को मनाई जाता है, राष्टी पंचाहिती रेमत दाता दवास बताई है, 2008 में मंगलेयान 2013 में चंद्रेयान 2 2019 में ये 22 जोलाई 2019 को लाँच गगा, तो question आ सकता है कि चंद्रेयान बन का लाँच गगा, टू का बुगा मंगलेयान का बुगा ये गगणेयान का लाँच होगा इस टाइप से आपके APO में कीशन आ सकते हैं तो चंद्रयान बन बाई सकतुगर 2008, मंगल यान 5 नमामबर 2013, चंद्रयान टूग 22 जूलाइ 2019 और न्यूकलर टेस्ट डेट है, भारत मैं न्यूकलर टेस्ट च्छोधतर में किये थी और 1990 में 18 माई को किया था 1974 में 11-13 माई मैं किया थी जो नुकलेर टेस्ट किये थी 1974 में इंद्रा गांधी जो प्राइम मिनिस्टर थी और 1974 में एटल बहरी बाच पे तो question आपका आ सकता है next है चूस्ट अंकरेक्ट इसमें incorrect बताना है तो first है केदारणास सिंग बर से स्ट्रीट और बहाल लीडिंग केस है धारा 124 ए आईपीसी जो राजदरू से सम्मन रहे थे ये काफी नुज में question आ सकता है राजदरू में minimum punishment कितनी है maximum punishment कितनी है जो कि आपके यहाँ पाप पुछ लिया था MP judiciary exam में नुज में था आप पहले ही बता दिया था कि जो नुज में रहते हैं वो इक question आपके जनरली पूछे आते हैं next section 125 CRPC महमाद आमाथ खानवर से साहब आनू ये भी आपका MP judiciary में पूछा था तो 125 CRPC रेलेटर है तो उनों ये सही है तीसरा है 494 IPC बाइगेमी बिल्कुछ सही है और 425 IPC मिश्चीप मिश्चीप का मतला बुता है रिष्टी तो नन अप दीजिए इनकरेक्ट इसका राइट आंसर हुआ क्योंकि ये आल स्टेटमेंटर सही है देखिए 124 से थारा राजदरू अभी चर्चा में है तो कॉश्चीप आ सकता है केस पर इस पढ़ दीजिए 125 CRPC मुहम्मद अहमात खानवर से सावानु से रेलेटर है एक और केस आता है सायरा वानु वर से यूनिन ओफ इंडिया और बाइगेमी से रेलेटर है 494 IPC और रिष्टी से संबन्दे से 425 IPC नेक्ट कोश्चन है हाली में भारत सरकार ने मुख आर्थ एक सलाकार के रूप में किसे निक्त किया है काफी इंपर्टेंट कोश्चन है तो इसका राइट आंसर है अनन्त नागी सुरम को भारत ने जो सलाकार आर्थ मुख आर्थ एक सलाकार के रूप में निक्त किया है नेक्स्ट एंकरेक्ट बताना है तो 16 दिसमबर बज़े देवस सही है आई एनस कुकरी को 99 से 32 साल बाद से वा मुक्त किया गया बिल्कु सही है तीसरा है नासा ने जेम्स वेब टेलिस्कोप नाम से दुनिया का सबसे बड़ा टेलिस्कोप लॉंच किया ये भी विल्कु सही है और चोथा है 25 दिसमबर को अटल बहरी बाचपेई की जनम देवस पर राष्ट के सान देवस मना जाता है गलत है तो चार उप्षन नीरे चोपड़ा उनमुक्त चंद सुरेश रहना तो नीरे उनमुक्त चंद इसका राइड डांसर है उनमुक्त चंद जो अस्टेली याई बिगवेस लिग में खेलने भारत के पहले पर करकेटर बने हैं जो आपके नीरे चोपड़ा है नोगोल्ड मेडल जीता हो लंपक में इतने मीटर भाला फैंका कमेंट बॉक्स में बताइए नेक्ट इबादत खाने करने नर्मार केशने करवाया तो इबादत खाने करने नर्मार के अकबादने और अकबार से एकाथ कॉस्चन एपियो में आने की समभावना ज्यादा है जैसे पूछ लेंगे हल्दी गाटी जैसे महारा परता आपसे रिलेटर है हल्दी गाटी के विद्ध कब हुगा या दीन अलाही धान की स्तापना कब की गई या आपसे पूछ लेंगे दास परता की समभावना है यहां पर सोबा लखाए सूवों है तो दास परदा की समापती 1562 वह बिल्कुश सही है तीर थे यात्र करकि जो समापती 1564 और सूवों का पुनर गठन 1580 तो आलार करेक्ट इसका राइट अंसर है नेक्स्ट है काकोरी कांड मुकदमे में सरकारी वकील कौन था तो काफी अच्चा कोश्चन है काकोरी कांड मुकदमे में सरकारी वकील कौन था तो इसका राइट अंसर है जगेत नाराण मुल्ला है जो काकोरी कांड में सरकारी वकील थी काकोरी कांड से कोश्चन आ सकते हैं क काकुरी गंड में कौन-कौन सम्मलित था या कब हुगा काकुरी गंड की घड़ना नेक्स्ट है भारती नोसे ना कूप प्रजेक्ट 75 की तहत चोथी स्कॉर्पी एन पंडूबी सौपी गई है उसका नाम क्या है काफी इंप्रूटेंट कोश्चन है इसमें चार ओप्सन है ब को सही है और प्रदानमंत्र जी ने इसका उद्गाटन किया दूसरा है पुस्पादा राई जादा साफ फाल की फिलिम परुसकार 2020 से भी सही है बेस्ट एक्टर का बाड वासकार जो मिला है बिले स्मित को मिला है और न्यूज में थी अभी और सेंट्रल बिजिटर प्रजे से की है बिल्को सही है फ्रांस न्यूज में है तो कोश्चन आ सकते हैं राष्ट पती को ने बागे और राफिल भारत ने फ्रांस से खरीदे यूज और कौन सा देश सयोक्त हवाई अभ्यास कॉप साउथ 22 आयोज़त करेंगे तो यूज एन अमेरिका और आपका बंगलाद प्रिजांनमत्री हैं भारत में कितनी बिस्वववरासात साईट है और फॉटी नंबर की साईट कहां पर है तो आप से इस ताइप से देखिए मिसौबरेसात से नैमसार साई Lap ile जो टाई का रजार में नए जो जो बनते हैं इनसे आपके question आते ही आते हैं exam में दोलावीरा जैसे question आ सकता है दोलावीरा कहा पर है रामापा temple कहा पर है क्योंकि ये UNESCO बढ़ेटर साइट में है तो इस question आपके आ सकते हैं नेक्स्ट नाटो के secretary general कौन है नाटो न्यूज में है यूक्रेण रूस में नाटो और आपका European Union ये सब न्यूज में है तो इनसे question आ सकते हैं नाटो के secretary general है Mr. Jens Stoltenberg Mr. Jens Stoltenberg is the secretary general of NATO North Atlantic Treaty Organization whose headquarters is situated in Brussels Belgium नेक्स्ट है WTO and WHO head belong to each country यानि WTO और WHO के head है वो किस देश से संबन्द रखते हैं या संबन्द हैं तो WTO के head है वो पहली महिला है और अफरीकी मुलकी है तो वो है Nigeria की और WHO के head है वो इथोपिया के है टेडरस एधनों वो अफरीका में एक देश है इथोपिया तो बहां से संबन्द रखते हैं नेक्स्ट है रामगण विस्धारी बनने जीव अभिरन और गुरु घासी दास राष्टे उध्यान ये चर्चा में भी थे और एक किस राज्य में है तो रामगण विस्धारी बनने जीव अभिरन ये आपका राजस्तान में है रासे रामगण रासे राजस्तान और तो नबागवर बड़ सेंचुरी कहाँ पर है, यूपि में है, कॉश्चन आप से यह भी पूछ सकते हैं, कि परहे हैं, तसा अक्रो प्रदेश में हैं, तो यह यहांद इस साथ है, यह पॉश्चन पर हैं, सहारा, गोउवी, कालाहारी, अटकामा, पैटागोनियन, थार है और जो आपका संडी है ग्रेट संडी कहाई ते हैसे גिपसण कईथी क्या है तो लिख है स्ट्रीट है बे है मीजर डिजार्ट है दोस्तों यानि मुख रेक थान है ठीके मरोस्तल गहते हैं तो सारा मरोस्तल आपको पतते ही या इस टाइब के कुशन आते हैं लेक से जील से भी कोशन आ जाते है। आपकी Heuron जील कहाँ पर है आपकी Ontario जील कहाँ पर है या इस टाइब से आपके चिलका जो जील है वो किस राज्ज में इस टाइब से भी कोश्चना जाते हैं तो जील है लेख है इस्ट्रेट है वे है डिजर्ट है इस अब आपको पढ़ना पढ़ेंगे मैप आपको देखना पढ़ेगा APU के point of view जे नेक्स्ट है संभीदान सभा के अंतिम जीवेत किस सदस्त का निधन हो गया है तो इसका राइट अंसर है TM TM काली आनन गोंडेर है जो इनका निधन हुआ है और इस अंभीदान सभा के अंतिम जीवे सदस्ते इनका अब निधन हो गया है नेक्स्ट है संभ्त राष्ट में भारत के स्ताई पिरतिन देधी कौन है United Nation है भारत के स्ताई पिरतिन देधी है TS तिरुमूर्थी है United Nation में भारत के permanent member है जो लेंगान उपात है वो है 943 पर 1000 मेल है यानि 943 फी मेल है यहाँ पर 1000 पर नेक्स्ट है परदान मंतरी के पंजाब दोरे के दोरान सुरक्षा चूप की जाँच कौन सी समीती से सम्मंदित है तो देखिए यहाँ पर 4 एक मिनिट ओप्सन दिए गए है यहाँ पर के का स्तूरी डंगन है जस्टिस इंदू मलोट्रा है और के का स्तूरी डंगन है अभिताप कांत है और एक और ऑप्सन में अमिस्टा है तो देख लेते हैं इसका right answer है जस्टिस इंदू मलोट्रा इस committee में और भी लोग होंगी लेकिन यहां पर जो पूछा गया है, वो यह पूछा गया है, इन चार में से कौन सम्मझत है, जैसे कई का स्थूरी रंगन है, तो इनकी भी एक समीती है, और जो आपके education policy से related थी, अभी ताप कांता आपको बता है, नीती आप से related है, अमेस्सा पहले सा कारिता मंत्री बने है और यह आपको पता ही है, हमें साग्रा मंत्री है, तो इसका right answer कह रहेगा justice इंदू मलोत्रा, तो जो नई समीती है, इनसे question आपके, जैसे पेगासस बाला matter चला है, तो उससे related जो समीती और case बगएरा उससे पूछ जाते हैं, तो प्रिदान मंत्री की जो सुरक्चा में चू एक Commonwealth और G7, तो Quad में भारत है, चार देश में भी बताया था, और ब्रेक्स में ब्राजिल, लूस इंडिया, जाने साउथ आफ्री के ब्रेक्स में भी भारत है, SEO, संगाई Corporation Organization, Headquarter, Beijing में भारत है, G20 में भारत है, 19 देश और एक इसमें European Union है, G20 की तो भारत मैजवानी करेगा, आफ यह अंगले वर्स और आपका जो रही है, इसमें क्या है यकोर, सार्क है, तो सार्क में भी भारत है, और विम्स्टेक में भी भारत है, अफगानस्तान नहीं है, इसमें a question आता है, अफगानस्तान है कि training में, Commonwealth में भारत है, GC1 भारत नहीं है, और GC1 में रूस भी नहीं ह पढ़त किसम नहीं है तो इनसावी में mm में तर्फ भारत नहीं है। नेक्स्ट पंजब मेंम्रेस्रनगर बोकिष्य स्थापित किया था। टो गुरु रामदास्र गुरु टेग भाहधर या गोबिन्दशिंह या गुरु नारक ने। इसका डिटन से गुरू राम्दास ने अमरेस सरनगर गुज्तापद किया इसके लबाग गुरू तेग भाहदुर जी से कुछन आ सकता है इनका जो चारसोवा तरकास पर मनाय गया था इसी वर्ल तो कोश्वन आ सकता है ईनसे कोई भी कोषन पूच सकते हैं गुरूतेग भादरजी से क्योंकि उनका चार सौवा परकास पर मनाया गया तो यह अभी चर्चामें है नेक्स रॉयत बाड़ी परता किसा प्रारण की थी थामास मुणूर ने और थे रॉयत बाड़ी परता परारण की थी और इन चारों से आपके कुशन आ सकते हैं, द्यानाद सुरसोती पच्छी से पढ़ दिए, इनकी कौन सी पुस्तक है, कौन-कौन सी जो, कौन-कौन से उससे रिलेटेट थे, राजाराम मुहन रोय है, जैसे सती ब्रता, मतलब जो-जो से भी ये रिलेटेट थे, वह आप पढ आपना कभी, नाटो, यूरोपियन, यूनियन, यूज में हैं, तो कौश्चना सकते हैं, नाटो का हैटकोर्टर कहां पर है, ये भी कौश्चना सकता है, और नाटो में नया देश कौन सा जोड़ा गया है, ये कौश्चना सकता है, यूरोपियन, यूनियन में कितने देश ह पाली में European Union से अलाग हो गया था तो नाटो का headquarter आपको पता ही है Belgium की राजधानी में है बूसल्स में तो नाटो की स्थापना हुईती उन्राइश सो नंचास में और European Union की स्थापना हुईती उन्राइश सो तेरा अवे में निम्ल visto में सबसी पुरहना राजधान जाइए करो निकल के कौन सा वंस का वाया और किस वंस की इस्थापना है तो उर्ष 7 वाहन इसका राइड आंसर है गुलाम का गुलाम किसी कहा गया था अलाउदीन खृलाम इल्टोमिस जहांगीर और मोहमद बिन्तोगलक को कहा जाता है अलाउदीन खृली से भी question आते हैं आपके खृली बिन्स जो तो जो चार-माच बांस थे हुथ उनने सबसे कम सासन किया थे खिली दंस ने और तोकलाक मैंने सबसे याद्ना तो कोष्टिन आती है और तोकलाक कोम्स ने सबसे आते हैं बहु Subs. बिन तोगलक सी तो इसे आप अच्छे से पढ़िए मुहम्मद बिन तोगलक और एक फ्रोज साथ तोगलक नेक्स्ट है मुराक को का इबन बतूता किस की सासनकाल में भारता आया था पहली ब्याद तो यह कोश्चन बनता है कि संसे पहली किस की सासनकाल में या इते ओंस रौह है को खकॉल के बत ताली режим के गया है पुष्ट फाइए और सम्भीदान संसूदन से रिलेटर है कौन सी समयती ने इसकी जो रिकमेंडेशन की लिए कितने तरकार का टेक्स से लेट जीएश्टी में लगता है और वीडियो को लाइक कर लिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए धन्यवाद